Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mathspathshala. आज हम लौट रहे हैं congruence के नंबर numbertheory के congruence टॉपिक से एक और थ्योरम लेके, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी भी है। तो सबसे पहले थ्योरम देख लेते हैं। If A is congruent to B modulo N and C is congruent to D modulo N, then proof that following. अगर ए जो है वो बी के congruent है मॉड्यूलो एन के रिस्पेक्ट में, सी जो है वो डी के congruent है मॉड्यूलो एन के रिस्पेक्ट में, तो हमें ये प्रूफ करना है कि पहला है A plus C is congruent to B plus D modulo N. ठीक है, तो इसका प्रूफ है, गिवन है कि A plus C is A is congruent to B modulo N and C is congruent to D modulo N. ये दो चीज़ हमें दी हुई है। अगर ए जो है वो बी के congruent है मॉड्यूलो एन के रिस्पेक्ट में, तो उसको हम बोल सकते हैं, इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है। इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि एन जो है वो सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है। और अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर टी वन इस तरह से एग्जिस्ट करेगा जेड में कि A minus B is equal to N T one हो जाएगा। और सी माइनस, इसी तरह से अगर एन सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर टी टू जेड में इस तरह से एग्जिस्ट करेगा कि C minus D is equal to N T two हो जाएगा। ठीक है, ये मैंने अपने डिवाइज़र और फैक्टर वाले वीडियो में बनाया है, जो मेरा बताया है, जो मेरा सबसे पहला वीडियो है, तो अगर आपने नहीं देखा तो उसको जाके देख लीजिएगा ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके। और ये मैंने कॉन्ग्रुएंसी वाले वीडियो में बनाया था, तो आप उसे भी जाके देख लीजिएगा ताकि इसे भी रिलेटेड कोई डाउट ना रह जाए। ठीक है, तो अब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, तो A plus C minus B plus D. हम ए प्लस सी को इसलिए साथ में रख रहे हैं क्योंकि हमें ये दिखाना है। ठीक है, तो A plus C minus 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 दोनों में कॉमन हो जाएगा, बच जाएगा बी प्लस डी। ठीक, इज इक्वल टू एन, ये N T one plus N T two हो जाएगा। एन जब कॉमन ले लेंगे तो बचेगा T one plus T two. ठीक है, तो ये चीज़ हो गया। अब T one plus T two को हम एक नया इंटीजर एल मान लेते हैं जो कि जेड में बिलोंग कर रहा है, तो मिल जाएगा A plus C minus B plus D is equal to N L. अब इससे हम कह सकते हैं कि एन जो है वो A minus A plus C minus B plus D को डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब हो गया कि A plus C is congruent to B plus D modulo N होगा। ठीक है, अब इस तरह से दूसरा प्रूफ है A plus C is congruent to B plus C modulo N. ठीक है, तो ये बहुत छोटा सा है, गिवन है हमें A is congruent to B modulo N, तो एन इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है। अब ए माइनस बी को हम इस तरह से लिख सकते हैं, A minus B plus C minus C. ठीक है, अगर हम इन दोनों को सब्सट्रैक्ट भी कर दें, एक बार सब्सट्रैक्ट कर दें, एक बार ऐड कर दें, इसको एक बार ऐड कर रहे हैं, इसको एक बार सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, मतलब सी को ही अगर एक बार सब सब्सट्रैक्ट और ऐड कर दें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सी जो है वो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, तो वो कैंसिल होके ज़ीरो बन जाएगा और मिल जाएगा हमें ए माइनस बी। तो हम ए माइनस बी को इस तरह भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो जो पॉजिटिव वाला सी है वो इसके साथ चला जाएगा तो ए प्लस सी हो जाएगा, इन दोनों में माइनस हम कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा बी प्लस सी। ठीक है, इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो A plus C minus B plus D को डिवाइड कर रहा है। तो अब इससे हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि A plus C is congruent to B plus C modulo N. ठीक, अब हमारा तीसरा है A minus C is congruent to B minus D modulo N, ठीक है। अब हमें ये दिखाना है, तो गिवन हमें क्या है, A is congruent to B modulo N, N C is congruent to D modulo N, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है और एन सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है, ठीक है। तो अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर टी वन जेड में इस तरह से एग्जिस्ट करेगा कि A minus B is equal to N T one हो जाएगा। सिमिलरली अगर C minus D is equal to, sorry N जो है वो सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर टी टू इस तरह से जेड में एग्जिस्ट करेगा कि C minus D is equal to N T two हो जाएगा, ठीक है। अब हम इन दोनों को सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। सब्सट्रैक्ट करने से क्या मिल जाएगा, ए माइनस सी माइनस, ये तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, जब माइनस कॉमन ले लेंगे बाहर तो बी माइनस डी आ जाएगा, ठीक है। A minus C minus B minus D is equal to N T हो गया, ठीक। एन टी कैसे हो गया, N T one plus N T two, तो एन को हमने कॉमन ले लिया तो N into T one plus T two मिल गया। T one plus T two को हमने एक नया इंटीजर सॉरी माइनस कर रहा है ना, तो N T one minus N T two हो गया, तो टी वन माइनस दोनों में से एन कॉमन ले लिए तो बच गया N into T one minus T two, और टी वन माइनस टी टू को हमने टी मान लिया जो कि जेड में बिलोंग कर रहा है। तो अब इससे हम कह सकते हैं कि एन जो है वो A minus C minus B minus D को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब हो गया कि A minus C is congruent to B minus D modulo N हो जाएगा, ठीक है। हमारा फोर्थ क्या है कि A C is congruent to B D modulo N, अब हमें ये दिखाना है, ठीक है। तो गिवन है A is congruent to B modulo N, N C is congruent to D modulo N, ठीक है। तो ए अगर ए बी के congruent मॉड्यूलो एन के रिस्पेक्ट में, इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है। अगर सी congruent है डी के, तो हम कह सकते हैं कि एन जो है वो सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है। तो अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर एल वन इस तरह से जेड में एग्जिस्ट करेगा कि A minus B is equal to N L one हो जाएगा। और अगर एन सी माइनस डी को डिवाइड कर रहा है तो एक इंटीजर एल टू इस तरह से एग्जिस्ट करेगा जेड में कि C minus D is equal to N L two हो जाएगा, ठीक है। तो अब अगर हम बी को इधर शिफ्ट कर दें तो क्या मिल जाएगा, A is equal to B plus N L one, और डी को इधर शिफ्ट कर दें तो C is equal to D plus N L two हो जाएगा। ये हमें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पे प्रोडक्ट दिखाना है, ठीक है, तो इसलिए हम ऐसा करेंगे। तो अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए तो लेफ्ट साइड वाला लेफ्ट हैंड साइड वाला लेफ्ट हैंड साइड से मल्टीप्लाई हो जाएगा, राइट हैंड साइड वाला राइट हैंड साइड से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ए इंटू सी हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में इस बी को डी से मल्टीप्लाई किए बी डी मिल गया, इस बी को एन एल टू से मल्टीप्लाई किए तो प्लस एन एल टू भी मिल गया, ठीक। अब एन एल वन को डी से मल्टीप्लाई करेंगे तो एन एल वन डी मिल जाएगा, और N L one D L N N L one को एन एल टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एन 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 स्क्वायर बन जाएगा और L one into L two हो जाएगा, ठीक है।
अब b माइनस डी को इधर शिफ्ट कर लिया और इस पूरे को हमने एक नया इंटीजर, ये सारे n भी इंटीजर है, एल टू भी इंटीजर है, b भी इंटीजर है, एल वन भी इंटीजर है, d भी इंटीजर है, ठीक है। तो ये सारे भी इंटीजर हो जाएंगे, इनका प्रोडक्ट और सब भी इंटीजर हो जाएगा। तो इसको हमने नया इंटीजर ईटा मान लिया, ठीक है, इसको हम ईटा बोलते हैं। तो इसको हम एक नया इंटीजर ईटा मान लेते हैं जो कि z में बिलोंग कर रहा है। तो ये हो जाएगा a minus C A sorry A A C minus B D is equal to n eta. तो अब इससे हम कह सकते हैं कि एन जो है वो A C minus B D को डिवाइड कर रहा है। तो अब इससे डायरेक्ट हो जाएगा A C is congruent to B D modulo n, ठीक है। अब फिफ्थ है a to the power m is congruent to b to the power m modulo n where m belongs to z, m is greater than 0, ठीक है। अब हमें ये दिखाना है, हमें गिवन है a is congruent to b modulo n। तो अगर a b के congruent है मॉड्यूलो n के रिस्पेक्ट में तो हम कह सकते हैं कि n जो है वो a माइनस बी को डिवाइड करेगा। It implies a minus b is equal to n t. इसका मतलब हो गया कि एक इंटीजर टी z में इस तरह से एग्जिस्ट करेगा कि a minus b is equal to n t हो जाएगा। अब b को इधर शिफ्ट कर देंगे तो ठीक है, तो b को हम इधर शिफ्ट कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, a is equal to b b plus n t. अब इसका स्क्वायर कर देंगे तो हो जाएगा a square is equal to b square plus n square t square plus two b n t, ठीक। अब बी स्क्वायर को इधर हमने कर लिया तो a square minus b square हो गया, और इसको हमने एक नया इंटीजर सॉरी इसमें से एन कॉमन ले लिया तो क्या बच गया, एन कॉमन ले लिया बाहर आ गया, बच क्या गया n t square plus two b, यहाँ पे एन नहीं होगा, ये एन नहीं होगा, टू बी टी बच जाएगा, ठीक है। एन हम बाहर जब ले लेंगे तो क्या मिल जाएगा, यहाँ से एक एन बच जाएगा, ये t square n t square plus ये वाला एन तो हट जाएगा प्लस टू बी टी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हमने नया इंटीजर एल वन मान लिया जो कि जेड में बिलोंग कर रहा है, तो मिल जाएगा a square minus b square is equal to n L one. अब इससे हम बोल सकते हैं कि एन जो है वो a square minus b square को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब हो गया कि a square is congruent to b square modulo n, ठीक है। अब इसी तरीके से हम क्या क्या कह सकते हैं कि a cube minus b cube is equal to n L two, ठीक है। तो आ, इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो एन जो है वो a cube minus b cube को डिवाइड कर रहा है, ठीक, a cube minus b cube को डिवाइड कर रहा है, तो इसका मतलब हो गया कि a cube is congruent to b cube modulo n. अब इसी प्रोसेस को जब हम कंटिन्यू करेंगे एम टाइम्स में तो हमें क्या मिल जाएगा, a to the power m is congruent to b to the power m modulo n where m belongs to z and m m is greater than zero, ठीक है। अब सिक्स पॉइंट है a m is congruent to b m modulo n where m belongs to z, ठीक है। अब हमें ये दिखाना है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, गिवन है is congruent to b modulo n. इससे हम कह सकते हैं एन जो है वो ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो a minus b into m को भी डिवाइड करेगा। ठीक है, एम एन अगर ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो n a minus b into m को भी तो डिवाइड करेगा। जैसे कि मान लीजिए अगर थ्री जो है वो सिक्स को डिवाइड कर रहा है, ठीक, तो थ्री जो है वो सिक्स इंटू टू यानी कि थ्री जो है वो ट्वेल्व को भी डिवाइड करेगा। सॉरी यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा। तो अगर थ्री सिक्स को डिवाइड कर रहा है तो three six into two is equal to three divide twelve हो जाएगा। ठीक है, तो थ्री जो वो ट्वेल्व को डिवाइड करेगा ही। तो उसी तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है तो n a minus b into m को भी डिवाइड करेगा। इसका मतलब हो गया कि एन जो है वो a m minus b m को भी डिवाइड करेगा। अगर हम अलग अलग सेपरेट कर दें तो एम को अलग अलग सेपरेट कर दें तो हमें ये मिल जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि a m is congruent to b m modulo n. ठीक है, अब लास्ट पॉइंट है, आई मीन लास्ट जो हमें प्रूफ करना है वो है if a plus m is congruent to b plus m modulo n, then a is congruent to b modulo n. ठीक है, तो ये हो जाएगा, गिवन है a plus m is, uh, एक मिनट, congruent है ना, हाँ, गिवन है a plus m is congruent to b plus m modulo n. ठीक है, ये हमें दिया हुआ है। तो इसका मतलब हो गया कि n जो है वो a plus m minus b plus m को डिवाइड, डिवाइड करेगा। ठीक है, तो माइनस बी प्लस एम का मतलब हो गया माइनस, जैसे कि, कि मैं ऐसे बोल रही हूँ, it implies n divides a plus m minus b plus m. ठीक है, ये चीज़ हो गया। इससे हम डायरेक्ट ये बोल सकते हैं। अब जब हम ब्रैकेट हटाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, n divides a plus n divides a plus m, ये माइनस बी माइनस एम। ठीक है, ये हमें मिल जाएगा। ये चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, बच जाएगा n divides a minus b. तो इसका मतलब हो गया एन ए माइनस बी को डिवाइड कर रहा है, और इससे हम बोल सकते हैं कि it implies a is congruent to b modulo n. ठीक है, तो ये छोटे-छोटे, अ, प्रूफ्स हमें दिखाने थे। ठीक है, इस थ्योरम में ये जो सात जो दिए हुए हैं कंडीशंस, इसे हमें प्रूफ करने थे। तो आई होप कि आप सबको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। और छोटा-छोटा पॉइंट जो है, जैसे कि congruence में क्या कंडीशंस होती हैं और, अ, डिवाइजर एंड फैक्टर क्या है, तो वो सब आपने अगर वीडियो नहीं देखा है, उस वो डाउट रह जा रहा है, तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसे जा।